हेलो my dear students, जूले बच्चों, कैसे हो आप सब? मैं आशा करती हूँ आप सब अच्छे से होंगे। तो कल हम लोग पढ़ रहे थे कि घमंडी राजा, ठीक है? तो ये कहानी यहाँ तक पढ़ी है, तो आज हम यहाँ से शुरू करेंगे। तो आप लोग देखिए page no. 61 पे। तो सबसे पहले आज दिनांक है 20/9/2021। गिलहरी ने तुरंत अपनी मुर्दा उठाई और जाते जाते गाने लगी, ठीक है? तो उस दिन राजा ने गुस गिलहरी से परेशान हो हो चुका था, तो उसने अपनी जेब से जो सोने का सिक्का था वो सब निकाल के गिलहरी के ओर फेंक दिया था, ठीक है? तो आप गिलहरी ने क्या किया? गिलहरी ने तुरंत आकर यानी अपनी जो सोने की सिक्का है वो सब उठा के वो जाते जाते वो गाने भी लगी, ठीक है? मैं जीत गई, मैं जीत गई, हारा ताकतवर राजा। तो आ, गिलहरी ने गाने में आ, कह रही है कि मैं जीत गई, मैं जीत गई, हारा ताकतवर राजा, यानी मैं जीत गई और मैं जीत गई। कौन हारा? जो ताकतवर जो राजा है वो आज हार गए, ठीक है? एक गिलहरी जीत गई, देखो हार गया रे राजा। तो आ, कौन जीता? एक गिलहरी जीत गई और हार गया, यानी देखो हार गया ये राजा बोला, ठीक है? ये सुनते ही राजा बौखला गया। तो ये सुनते ही राजा क्या हो गया? बौखला गया। उसने मंत्री को बुलाकर गिलहरी से पीछा छुड़ाने का उपाय सोचा। तो इसके बाद राजा ने मंत्री को बुलाकर यानी गिलहरी से पीछा छुड़ाने का कुछ उपाय पूछा, ठीक है? सॉरी, उपाय पूछा, ठीक है? ने गिलहरी से कैसे पीछा छुड़ाए यानी छुड़ाने का उपाय पूछा, ठीक है? मंत्री ने सुझाव दिया, यानी मंत्री ने आइडिया दिया कि महाराज, यदि आप गिलहरी की बात पर ध्यान ही ना दे तो वो फिर आपको परेशान करने नहीं आएगी, ठीक है? तो इसके बाद मंत्री जी ने महाराज से कहा कि यदि आप गिलहरी की बात पर ध्यान ही।